नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत है आज आप सभी का हमारे दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल के आज के इस नए वीडियो में। मैं अभिषेक मिश्रा आज आप सभी लोगों के लिए क्लास सेवन की NCERT History के महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर के आया हूं और सभी प्रश्नों को व्याख्या के साथ में बताया जाएगा, जिसमें आज हम देखेंगे चैप्टर टू के प्रश्न। इस चैप्टर का नाम है नए राजा और उनके राज्य। इससे पहले चैप्टर वन का वीडियो आ चुका है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो अवश्य देखिएगा। इसकी क्लास सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक की NCERT History के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की अलग प्लेलिस्ट बनी है, जिसमें क्लास सिक्स के NCERT History के क्वेश्चंस आ चुके हैं और सेवन के अभी आ रहे हैं। तो ये हम क्लास ट्वेल्व तक लेकर के जाएंगे। तो अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, Videos को देखिएगा और वीडियो को शेयर अवश्य कर दिया करें, जिससे कि जो लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं उन तक हमारे Videos पहुंच सकें और वो अपनी तैयारी को कर सकें। तो आज के इस चैप्टर का पहला क्वेश्चन है, दक्कन के राष्ट्रकूट किसके सामंत थे, किनके सामंत थे? ओके, तो इसके यहाँ पर चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं। ऑप्शन ए कर्नाटक के चालुक्यों के, ऑप्शन बी चोलों के, ऑप्शन सी केरल के चेर शासकों के, ऑप्शन डी बेंगी के चालुक्यों के। तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है, अगर आपको पता है तो आंसर कमेंट बॉक्स में जल्दी से दीजिएगा। चलिए, अगर आपको आंसर पता है तो वीडियो को रोकने के साथ आप आंसर दिया करें। मैं इसका आंसर आप लोगों को बताता हूं। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, दक्कन के जो राष्ट्रकूट हैं ये कर्नाटक के चालुक्यों के सामंत थे और आठवीं सदी के मध्य में एक राष्ट्रकूट प्रधान दंती दुर्ग ने अपने चालुक्य स्वामी की अधीनता से इनकार कर दिया था और उसे हरा करके हराया था, ठीक है। और इसके बाद में हिरण्यगर्भ, अर्थात इसका शाब्दिक अर्थ होता है सोने का गर्भ, इस नाम का एक अनुष्ठान इसने किया था, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो को। ये सभी प्रश्न चैप्टर के इंपॉर्टेंट हैं और इससे बाहर अगर आप देखेंगे तो चैप्टर में आपको एक दो ऐसे पॉइंट मिलेंगे जैसे कि नक्शे वाला है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट नहीं है। ओके, ये आपके एग्जाम में कभी नहीं पूछे जाएंगे, तो जो पॉइंट एग्जाम में पूछे जा सकते हैं मैंने उन्हीं को लेकर के आया हूँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो में पूछा जा रहा है कि चोल काल में बेटी शब्द किसके लिए प्रयुक्त होता था? ऑप्शन ए कर जो नकद राशि के रूप में वसूली जाती थी, ऑप्शन बी कर जो जबरन श्रम के रूप में लिया जाता था, ऑप्शन सी कर जो उत्पादन में हिस्सा के रूप में लिया जाता था, ऑप्शन डी कर जो स्वेच्छा से लोगों के द्वारा राजा को भेजा जाता था। तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है, अगर आपको पता है तो आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, अर्थात चोल काल में बेटी शब्द का प्रयोग जबरन श्रम के रूप में लिए जाने वाले कर के लिए किया जाता था। यह सर्वाधिक उल्लेख उल्लेखित कर है, ठीक है, उल्लेखित कर है, ये सबसे ज्यादा उसमें प्रचलित था। तो जो जबरदस्ती कर लिया जाता था श्रम के रूप में, मजदूरी करवाई जाती थी, उसे कहते थे बेटी, ठीक है। इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर थ्री, और तीसरे प्रश्न में पूछा जा रहा है कि एलोरा की गुफा पंद्रह के भित्ति चित्र, एलोरा की गुफा पंद्रह के भित्ति चित्र जिसमें भगवान विष्णु के विष्णु को नरसिंह अवतार में दिखाया गया है, किस काल की कृति है? ऑप्शन ए राष्ट्रकूट काल, ऑप्शन बी पल्लव काल, ऑप्शन सी चोल काल, ऑप्शन डी बौद्ध काल। तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है? अगर आपको आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में जल्दी से आंसर दीजिएगा। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, अर्थात एलोरा की गुफाओं, मंदिरों और मंदिरों का निर्माण राष्ट्रकूट वंश के शासकों के द्वारा किया गया था, जो कि वर्तमान महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित हैं। और यह गुफाएं अपने निर्माण काल की वार्षिक सौहार्द को दर्शाती हैं। ठीक है, राष्ट्रकूट काल इसका आंसर होगा। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार को। चौथा प्रश्न आप सभी लोगों के सामने है और अगर आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में जल्दी से दीजिएगा। पूछा जा रहा है कि कल्हण की रचना के द्वारा हमें किस क्षेत्र के राजा का इतिहास पता चलता है? ऑप्शन ए कश्मीर के राजाओं का, ऑप्शन बी दक्कन के राजाओं का, ऑप्शन सी दक्षिण भारत के राजाओं का, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो अगर आपको पता है कि इसका आंसर कौन सा सही होगा ऑप्शन, तो जल्दी से आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, कल्हण द्वारा रचित राज तरंगिनी एक बृहद संस्कृत महाकाव्य है। इसका नाम है राज तरंगिनी, ठीक है, और जिसमें कश्मीर पर शासन करने वाले राजाओं का इतिहास दर्ज है। कल्हण ने अपनी वृतांत लिखने के लिए शिलालेखों, दस्तावेजों और प्रत्यक्षदर्शियों के वर्णन और इसके लिए इतिहास समेत इतिहास समेत सभी तरह के स्रोतों का इस्तेमाल किया था। बारहवीं सदी का इतिहास जानने का यह, यह एक अच्छा स्रोत है। क्या? कल्हण द्वारा रचित राज तरंगिनी एक बृहद संस्कृत महाकाव्य है। अगर आप इसको पढ़ते हैं तो आपको इतिहास जानने का एक बहुत ही अच्छा स्रोत मिल जाएगा और बारहवीं सदी का इतिहास आप, आपको इसमें मिलता है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर पांच को। पांचवा प्रश्न आप सभी लोगों के सामने है और पूछा जा रहा है इसमें गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट एवं पाल वंश के शासकों के लिए चली चली लंबी लड़ाई की चर्चा प्राय त्रिपक्षीय संघर्ष के रूप में की जाती है। सदियों तक चली इस लड़ाई का कारण क्या था? ऑप्शन ए कलिंग पर नियंत्रण के लिए, ऑप्शन बी कन्नौज पर नियंत्रण के लिए, ऑप्शन सी गोदावरी नदी के क्षेत्रों पर नियंत्रण के लिए, ऑप्शन डी कावेरी नदी के डेल्टाई क्षेत्र पर नियंत्रण के लिए। तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा, ये किसके लिए की गई थी? तो जल्दी से आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। अगर आपको आंसर देना हुआ करे तो कमेंट बॉक्स में वीडियो को रोक करके आंसर दिया करें। ओके, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, तीनों राजवंश कन्नौज पर नियंत्रण के लिए सदियों तक संघर्ष कर रहे थे। क्यों? क्योंकि कन्नौज गंगा के उपजाऊ एवं साधन संपन्न क्षेत्र में अवस्थित था तथा कन्नौज की स्थिति सामाजिक रूप से बहुत ही महत्वपूर्ण थी। हालांकि अगर आज देखा जाए तो कन्नौज एक इत्र नगरी के रूप में सभी लोगों के सामने है, ठीक है। और कन्नौज जो है ये आज भी काफी महत्व रखता है। कन्नौज का गट्टा प्रसिद्ध है और कन्नौज की इत्र बहुत ही प्रसिद्ध है। और पहले का था यहाँ का, यहाँ कन्नौज से गंगा निकली और पहले ऐसे क्षेत्र जहां से नदी निकलती थी, कोई भी नदी हो जैसे कि गंगा, गंगा है, सिंधु है, तो ऐसी नदियों वाले क्षेत्र बहुत ही महत्व रखते थे और इसीलिए कन्नौज यहाँ पर बहुत महत्व रखता था। और इसी कारण से तीनों राजाओं, ठीक है, जो तीन वंश है ये तीनों राजवंश कन्नौज पर नियंत्रण के लिए जो तो सदियों तक संघर्ष करते रहे थे। इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर छह और छठे प्रश्न में पूछा जा रहा है कि अफगानिस्तान के गजनी प्रांत के सुल्तान महमूद गजनी अपनी भारत विजय के दौरान जीते हुए लोगों एवं प्रांतों के बारे में जानना चाहता था। इस काम के लिए वह किस विद्वान को अपने साथ लाया? Option A Ibn Battuta, option B Al Biruni, option C Amir Khusro, option D Ziauddin Barani. तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है अगर आपको पता है तो आंसर कमेंट बॉक्स में जल्दी से दीजिएगा कि जो ये अफगानिस्तान का जो सुल्तान महमूद गजनी था ये अपने साथ में किस विद्वान को लेकर के आया था। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, ठीक है। सुल्तान महमूद अपने साथ अपने द्वारा जीते गए लोगों व प्रांतों के बारे में कई सारी बातें जानना चाहता था और उसने अल बरूनी नाम के एक विद्वान को इस उपमहाद्वीप का, इस उपमहाद्वीप में लेखा जोखा लिखने का काम सौंपा था। अरबी भाषा में लिखी गई उसकी एक कृति है जिसका नाम है कृति किताब अल हिंद। आज भी इतिहासकारों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण स्रोत साबित होती है और इस किताब से लोगों को बहुत ही इतिहास का पता भी चलता है, ठीक है, कि कैसे पहले के लोग थे, उन्होंने क्या क्या जाना था इसके बारे में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को। सातवें प्रश्न में पूछा है कि चोल कितने, चोल किसके सामंत थे? ऑप्शन ए पल्लवों के, ऑप्शन बी राष्ट्रकूटों के, ऑप्शन सी चेरों के, ऑप्शन डी चालुक्यों के। तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है अगर आपको पता है तो आंसर कमेंट बॉक्स में जल्दी से दीजिएगा। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। आप लोग आंसर देने के लिए वीडियो को रोक लिया करें, ओके, वीडियो को रोक लिया करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए। चोल जो थे ये पल्लवों के सामंत थे और चोल वंश के शासक राजेंद्र प्रथम ने गंगा घाटी, श्रीलंका तथा दक्षिण पूर्व एशिया के देशों तक अपने साम्राज्य के विस्तार एवं सुरक्षा के लिए एक विशाल नौसेना का निर्माण किया था और बंगाल तथा बंगाल की खाड़ी की को चोल झील के रूप में परिवर्तित कर दिया था।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है आठवां, और इसमें पूछा जा रहा है कि तंजावुर के बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किस चोल शासक के द्वारा किया गया? Option A Vijayalaya, option B Rajendra Pratham, option C Rajaraja, option D Parantaka Pratham. पर, परांतक प्रथम, हाँ ठीक है। तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही, इसका निर्माण किस चोल शासक ने किया है? अगर आपको पता है तो आंसर कमेंट बॉक्स में जल्दी से दीजिएगा। चलिए इसका आंसर मैं आपको बताता हूं, लेकिन आप लोग आंसर देने के लिए वीडियो को पॉज कर लिया करें, वीडियो को रोक लिया करें, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी राजराज, ठीक है। तमिलनाडु के पूर्वी तट पर कावेरी नदी के उपजाऊ डेल्टा क्षेत्र के तंजावुर तंजौर नाम के एक शहर पर बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण चोल शासक राजराज ने करवाया था। यह मंदिर भारतीय वास्तुकला एवं शिल्पकला का एक अद्भुत उदाहरण है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और आपको इसका आंसर आना ही चाहिए। नवा प्रश्न पूछा जा रहा है कि गंगई कोल्ड गंगई कोंड चोलपुरम की स्थापना निम्न में से किस चोल शासक के द्वारा की गई? Option A Rajaraja, option B Rajendra Pratham, option C Vijayaraja, option D Parantaka Pratham. तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है, अगर आपको पता है तो आंसर कमेंट बॉक्स में जल्दी से दीजिएगा। चलिए इसका आंसर अब मैं बताता हूं, आप लोग आंसर देने के लिए वीडियो को रोककर आंसर दिया करें, ओके। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, ठीक है। गंगई कोंड चोलपुरम चोल वंश के प्रतापी राजा राजेंद्र प्रथम की राजधानी थी। जब उसकी सेना ने कलिंग पार करते हुए दक्षिण कौशल, बंगाल और मगध होते हुए गंगा तक के क्षेत्रों को विजित कर किया, अर्थात वहां पर विजय पा ली, तब इस इन विजय के उपलक्ष्य में उसके उसने गंगा गंगई कोंड की उपाधि धारण की थी और गंगई कोंड चोलपुरम अर्थात गंगा विजय चोल के नगर की स्थापना की थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन को। आज काफी सारे प्रश्न हैं आज के इस चैप्टर में और सभी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। दसवां प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या फिर कौन से कथन सत्य हैं? ऑप्शन ए व्यापारियों के संघ को चोल काल में नगरम कहते थे तथा ये शहर के अंदर प्रशासनिक कार्य भी करते थे। ऑप्शन बी चोल काल के स्थानीय स्वशासन की जानकारी उत्तर मेरूर अभिलेख से प्राप्त होती है। तो इन दोनों कथनों में से कौन सा कथन सत्य है, अगर आपको पता है तो आंसर कमेंट बॉक्स में जल्दी से दीजिएगा। चलिए इसका आंसर अब हम आपको बताते हैं। इसका आंसर होगा उपरोक्त कथन एक और दो, अर्थात ए व बी दोनों कथन सत्य हैं। चोल काल से संबंधित स्थानीय स्वशासन की जानकारी हमें परांतक एक, ठीक है, किससे? परांतक एक से और एक के उत्तर मेरू अभिलेख से मिलती है, ठीक है, और जो कि तमिलनाडु में अवस्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह को। ग्यारहवां प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये प्रश्न आप सभी लोगों को आने ही चाहिए। ग्यारहवां प्रश्न पूछा जा रहा है कि चोलकालीन निम्नलिखित विशेषताओं के संदर्भ में दिए गए कथनों में से कौन सा या फिर कौन से कथन सत्य हैं। ऑप्शन ए, चोलकालीन मंदिर आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन के केंद्र थे। ऑप्शन कथन दूसरा दिया जा रहा है, मंदिर के साथ जुड़े शिल्पों में सबसे विशिष्ट था कांस्य प्रतिमाएं बनाने का काम। इसके बाद में तीसरा कथन दिया जा रहा है कि चोल कांस्य प्रतिमाएं संसार के सबसे उत्कृष्ट प्रतिमाओं में गिनी जाती हैं। तो इन तीनों कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? अगर आपको पता है तो आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। जब आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर देते हैं तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस का कॉन्फिडेंस बढ़ता है और आपको वो प्रश्न याद भी रहता है। तो चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। आप लोग आंसर देने के लिए क्या करेंगे वो आपको पता है, ठीक है। तो इसका उत्तर होगा उपरोक्त तीनों कथन सत्य हैं। शिव के तांडव स्वरूप को दर्शाने वाली महान नटराज की मूर्ति चोल कांस्य चोल कला की कांस्य प्रतिमाओं की उत्कृष्टता को प्रदर्शित करती है, ठीक है। तो ये जो इसके यहाँ की कांस्य प्रतिमा है उनकी उत्कृष्टता को प्रदर्शित करती है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर बारह। बारहवां प्रश्न है, उसमें आपको दो कथन दिए जा रहे हैं और ये दोनों कथन चोल काल के संबंध में हैं, ठीक है। और आपको बताना है कि इन दोनों कथनों में से कौन सा कथन सत्य है या फिर कौन सा कथन असत्य है, ठीक है। तो पूछा जाए, पहला कथन दिया जा रहा है कि चोल काल में किसानों की बस्तियों को उर कहा जाता था, जो कि सिंचित खेती के काम कारण बहुत समृद्ध हो गई थीं। दूसरा कथन दिया जा रहा है कि गांव के समूहों को नाड़ू कहा जाता था तथा नाड़ू न्याय करने और कर वसूलने जैसे प्रशासनिक कार्य करते थे। तो इन दोनों कथनों में से कौन सा कथन सत्य अगर आपको पता है तो आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। एनसीईआरटी पर ऐसे ही प्रश्न बनते हैं। अब आप मुझे ये बताइएगा कि अगर मैं इसमें चार ऑप्शन रखता और बताता कि इन चारों में से कौन सा कथन सत्य है या फिर कौन सा ऑप्शन सत्य है, तो थोड़ा सा अलग टाइप का लगता है, क्वेश्चन सही से बनता नहीं और वो क्वेश्चन आता भी नहीं। एनसीईआरटी में कुछ इसी प्रकार से प्रश्न बनते हैं, इंपॉर्टेंट होते हैं, इसीलिए हम ऐसे, ऐसे ही प्रश्न लाते हैं, ठीक है। और चलिए इसका आंसर अब हम आपको बताते हैं। इसका आंसर होगा चोल काल के संबंध में दिए गए उपरोक्त दोनों कथन सत्य हैं। चोल काल में किसानों की बस्तियों को उर कहा जाता था, ये बात आप लोग रट लीजिएगा। क्या कहा जाता था? उर कहा जाता था, जो कि सिंचित खेती के कारण बहुत ही प्रसिद्ध हो गई थी। यहाँ पर खेती बहुत की जाती थी और सिंचित खेती खेती की जाती थी, ठीक है। और इस काल में गांव के समूहों को नाड़ू कहा जाता था। जो गांव के समूह होते थे उनको नाड़ू कहा जाता था, और जो नाड़ू होते थे ये न्याय करने और कर वसूलने जैसे प्रशासनिक कार्य भी करते थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन को। तेरहवां प्रश्न आप सभी लोगों के सामने है और ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। पूछा जा रहा है कि चोल अभिलेखों में भूमि की विभिन्न कोटियों का उल्लेख मिलता है, गैर ब्राह्मण किसान स्वामी की भूमि को क्या कहा जाता था? अर्थात जो बिना ब्राह्मणों की जो, जो भूस्वामी होते, जमीन के जो भूस्वामी होते थे, अर्थात ब्राह्मणों के अलावा और कोई भी किसी जमीन का भूस्वामी है उसको क्या कहा जाता था? ऑप्शन ए बेलन वगाई, ऑप्शन बी ब्रह्मदेह, ऑप्शन सी सा, सालाभोग, ऑप्शन डी देवदान। तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है? अगर आपको पता है तो आंसर कमेंट बॉक्स में जल्दी से दीजिएगा। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, इसको कहा जाता है बेलन वगाई। ठीक है, गैर ब्राह्मण किसान स्वामी की भू को कहा जाता था बेलन वगाई। इसके बाद में हमको मिलता है चौदहवां प्रश्न, जिसमें पूछा जा रहा है कि ब्राह्मणों को उपहार में दी गई भूमि को क्या कहा जाता था? Option A Velan Vagai, option B Brahmadeya, option C Salabhog, option D Devdan. तो अगर आपको आंसर पता है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, आपके कमेंट का हमको इंतजार रहता है। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, अर्थात ब्रह्मदेय। ठीक है, जो ब्राह्मणों को भूमि दान में दी जाती थी चोल काल में, उसको कहा जाता था ब्रह्मदेय। ठीक है, ये सभी प्रश्न किसमें है? चोल काल के, चोल अभिलेखों में भूमि के विभिन्न जो कोटियां थी उनका उल्लेख मिलता है। ठीक है, वही उसका ही सारे प्रश्न है ये चोल काल के। इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पंद्रहवां, और इसमें पूछा जा रहा है कि किसी विद्यालय के रखरखाव के लिए भूमि को क्या कहते थे? Option A Velan Vagai, option B Brahmadeya, option C Salabhog, option D Devdan. जल्दी से आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा अगर आपको पता है तो। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, ऑप्शन सी। ठीक है, सालाभोग कहा जाता था इसे। इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, पूछा जा रहा है कि मंदिर को उपहार में दी गई भूमि को क्या कहते थे? Option A Velan Vagai, option B Brahmadeya, option C Salabhog, option D Devdan. इन चारों में से कौन सा कथन सत्य अगर आपको पता है तो आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, अर्थात देवदान। ठीक है, मंदिर को उपहार में दी गई भूमि को देवदान कहते थे। इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, और इसका आंसर शायद आप लोगों ने देख लिया है। तो इसका क्वेश्चन पूछा है कि जैन संस्थानों को दान में दी गई भूमि को क्या कहते हैं? तो जो जैन संस्थान थे उनको दान में दी गई भूमि को कहते हैं पल्लीचकदम। ठीक है, पल्लीचंद पल्लीचंदम। ठीक है, तो इसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18 को। अठारहवां प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस राजवंश ने धनी भूस्वामियों को मुवेंद, वेलन और अय्यार जैसी उपाधियां प्रदान की? Option A Chola, option B Rashtrakuta, option C Pandya, option D Chalukya. तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है अगर आपको पता है तो आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में दीजिएगा।
चलिए इसका आंसर हम आपको कमेंट बॉक्स में क्या यहीं पर बताते हैं, आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, ठीक है। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए अर्थात चोल, ठीक है। तो इसको अब आप लोग व्याख्या के साथ में पूरा समझ लीजिएगा। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए अर्थात चोल। और बेल्ला बेल्ला जाति के धनी किसानों को चोल राजाओं ने सम्मान के रूप में मुवेंद वेलन, ठीक है, क्या मुवेंद वेलन और अरैयार, ठीक है, अर्थात प्रधान जैसी उपाधियां दी थी और उन्हें केंद्र में महत्वपूर्ण राजकीय पद भी सौंपे थे, ठीक है। और इसी के साथ हमारे चैप्टर के आज के सभी प्रश्न कंप्लीट होते हैं। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और हमको बताइएगा कि हम आपको और किस प्रकार से लाएं। हम सोच रहे हैं कि कल से हम जीएस के प्रश्न भी लाना शुरू कर दें। जीएस अर्थात जिसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी, साइंस और इकोनॉमी सभी कुछ आते हैं। हम सोच रहे हैं कल से एक स्टार्ट करने सीरीज एनसीईआरटी चल रही है तो चली रही है, इसके साथ में जीएस के पर डे 20 क्वेश्चन लाना शुरू कर दें। अगर आप लोग चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो और जिन लोगों को एनसीईआरटी के नोट्स लेने हैं वो लोग हमको इस नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज करके एनसीईआरटी के नोट्स ले सकते हैं। इसके लिए आपको पेमेंट करना होगा, तो सिर्फ वही लोग मैसेज करें जो लोग पेमेंट करके एनसीईआरटी के नोट्स लेना चाहते हैं। और इस वीडियो को शेयर कीजिए, क्यों? क्योंकि ये आपकी जिम्मेदारी है। और मैं आप सभी लोगों के लिए इतने Videos बनाता हूं, आप लोग टाइम पर देखते भी नहीं हैं, सो प्लीज आप लोग वीडियो को टाइम पर देखा करें और वीडियो को शेयर अवश्य कर दिया करें, ठीक है। क्योंकि ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है और अगर आप किसी की हेल्प करेंगे तो आपकी भी हेल्प की ही जाएगी। तो अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे Telegram चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, टेलीग्राम पर नहीं जुड़े तो वहां पर भी जुड़ जाइएगा। काफी सारे नोट्स वहां पर पहले से पड़े हैं और आपको Telegram चैनल पर हमारे डेली के डेली काफी सारा स्टडी मटेरियल दिया जाता है और वहां पर जो भी वीडियो अपलोड होता है उसकी जानकारी दी जाती है, काफी सारा वहां पर आपको मिलता रहता है। तो चलिए आज के वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।